सावन प्रदोष 2024 किस दिन रखा जाएगा सावन का आखिरी प्रदोष व्रत? यहाँ जान लीजिए सही तिथि, शुभ मुहूर्त और मंत्र। Hello everyone, welcome back to my channel kunj official our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ सावन का प्रदोष व्रत 2024 कब है, किस दिन रखा जाएगा सावन का आखिरी प्रदोष व्रत, सही तिथि क्या है, शुभ मुहूर्त क्या है, मंत्र क्या है। सावन प्रदोष व्रत 2024 हिंदू धर्म में प्रदोष व्रत का विशेष महत्व है। प्रदोष व्रत रखने से भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा प्राप्त होती है। तो यहाँ जानिए कि सावन का आखिरी प्रदोष किस दिन रखा जाएगा। सावन प्रदोष व्रत 2024 सावन माह में पड़ने वाले प्रदोष व्रत का विशेष महत्व होता है। इस दिन महादेव की पूजा अर्चना करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। प्रदोष व्रत में भी pradosh kaal का महत्व होता है। pradosh kaal उस समय को कहा जाता है जब दिन छिपने लगता है, यानी सूर्यास्त के ठीक बाद वाले समय और रात्रि के प्रथम पहर को pradosh kaal कहा जाता है। त्रयोदशी के दिन pradosh kaal के समय भगवान शंकर की पूजा का विधान है। त्रयोदशी की रात के पहले पहर में जो व्यक्ति किसी भेंट के साथ शिव प्रतिमा के दर्शन करता है उसे जीवन में सुख ही सुख मिलता है। अतः आज के दिन शिव प्रतिमा के दर्शन अवश्य ही करने चाहिए। प्रत्येक महीने में दो पक्ष होते हैं, एक कृष्ण पक्ष और दूसरा शुक्ल पक्ष। इन दोनों ही पक्षों की त्रयोदशी को प्रदोष व्रत किया जाता है। प्रदोष व्रत जिस दिन पड़ता है उसी के अनुसार इसका नामकरण होता है। सावन का आखिरी प्रदोष व्रत शनिवार के दिन रखा जाएगा, इसलिए इस प्रदोष को शनि प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाएगा। शनि प्रदोष के दिन भगवान शंकर के साथ ही शनिदेव की पूजा का बड़ा ही महत्व है। तो आइए जानते हैं कि सावन का आखिरी प्रदोष व्रत किस तिथि को रखा जाएगा और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। प्रदोष व्रत 2024 पूजा मुहूर्त। हिंदू पंचांग के अनुसार सावन माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि का आरंभ 17 अगस्त की सुबह आठ बजकर पाँच मिनट से होगी। इसका समापन 18 अगस्त सुबह पाँच बजकर इक्यावन मिनट पर होगा। शनि प्रदोष व्रत 17 अगस्त 2024 को रखा जाएगा। प्रदोष व्रत के लिए पूजा का शुभ समय शाम पाँच बजकर अंठावन मिनट से नौ बज रात्रि नौ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। कैसा लगा आप सभी को शनि प्रदोष वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.